जय हिंद दोस्तों, स्वागत करते हैं फिर से आपका हम अपने YouTube channel GS StuDy Pro में। दोस्तों आज का वीडियो में हम लोग झारखंड उत्पाद सिपाही के होने वाले दौड़ के विषय में कुछ बातों को जानते हैं। चलिए इंटरेस्टिंग बात है और कुछ ज्ञान देने वाली बात है, कुछ ज्ञान लेने वाली बात है, तो चलिए उन बातों को जानते हैं। तो अगर आप अभी तक दौड़ अपना स्टार्ट नहीं किए हैं, अगर तैयारी आप अभी तक दौड़ने का नहीं कर रहे हैं, तो अब आपको दौड़ने की तैयारी करने की बहुत ही ज़रूरत है, क्योंकि JSSC ने अपना कैलेंडर जारी कर दिया है, चार मार्च को ही कर दिया है, जिसमें उन्होंने बताया है कि हम अप्रैल माह के तृतीय सप्ताह में, ठीक है, थर्ड वीक ऑफ अप्रैल में हम इसका फिजिकल का हम टेस्ट ले लेंगे। अगर सही रहता है, JSSC का सारा शेड्यूल अगर सही रहता है, तो निश्चित रूप से इस आसपास में आपका फिजिकल हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए हम लोग देखते हैं क्या झारखंड उत्पाद सिपाही के रनिंग के विषय में कुछ ज़रूरी बातों को। तो चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को SCRIBE कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों तक शेयर कर दीजिए। ठीक है, तो चलिए देखते हैं हम लोग झारखंड उत्पाद सिपाही का दौड़ प्रक्रिया। देखिए, दौड़ 10 किलोमीटर दौड़ पुरुषों के लिए 10 किलोमीटर, महिलाओं के लिए 5 किलोमीटर। महिलाओं को मिलेंगे 40 मिनट, पुरुषों को मिलेंगे 60 मिनट। 60 मिनट यानी एक घंटे और 10 किलोमीटर, ये दोनों अमाउंट देखकर ही कुछ भाई हमारे डर जाते हैं कि एकदम से हमें 10 किलोमीटर दौड़ने होंगे या फिर एकदम से हमें क्या एक घंटे लगातार दौड़ने होंगे। ठीक है, तो उन भाइयों को मैं बताना चाहता हूं कि जी हाँ, आपको एकदम से ही दौड़ने होंगे। कुछ भाइयों का कमेंट आ रहा था कि क्या हम बीच में रुक नहीं सकते हैं, क्या हम डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। तो देखिए, मैं आपको बता देना चाहता हूं कि सबसे पहला तो आपकी जो रनिंग होगी वो ग्राउंड पर होगी, ठीक है, रोड में नहीं होगा। रोड पर होने के चांसेस तो नहीं है और होगा भी नहीं, हंड्रेड परसेंट समझिए कि रोड पे नहीं होगा। ग्राउंड में आपका रनिंग होगी। तो मान के चलिए ऐसा कोई ग्राउंड बनाया हुआ है, ठीक है, जनरली झारखंड में जितनी ग्राउंड है उसको मान के चलिए कि 400 या 500 का ट्रैक है, ठीक है, और दौड़ने हैं आपको 10 किलोमीटर। और जनरली ग्राउंड का जो इसका जो सरकमफेरेंस है वो मान के चलिए चार सौ या पाँच सौ है, 400 को ज़्यादा प्रीफर कीजिए, ठीक है। तो इस हिसाब से आपको 25 राउंड लगाने हैं, ठीक है, तो 25 राउंड आपको लगाने हैं। अगर आप यहाँ से राउंड लगा रहे हैं तो आप अगर थक जाते हैं या तो फिर आपको लगता है कि हम कुछ देर से चलें यानी कुछ पैदल चलें, तो आप चल सकते हैं, ठीक है, लेकिन आपको ये जो निर्धारित जगह जो दिया रहेगा बस उससे आपको बाहर नहीं निकलना है, ठीक है। आप थोड़ा सा रुके, चले चले चले, यानी कि आपको चलते रहना है, निरंतर अपने आप में गति रखना है, एक मोशन को रख, रखे रहना है, ठीक है। और इस तरह से आप 25 चक्कर अगर पूरा कर लेते हैं एक घंटे के अंदर तो आप क्वालिफाइड हैं, ठीक है। बहुत ही आसान है समझना, देख लीजिए। अगर आप दौड़ते हैं तो दौड़ सकते हैं, चलना है तो चल सकते हैं, बशर्ते आपको अपना समय मैनेज करना होगा। तो देखिए आपको मिल रहे हैं टोटल 60 मिनट, राइट।
पुरुष वर्ग को मिल रहे हैं 60 मिनट, ठीक है, लगाने हैं 25 चक्कर। अगर आप 25 को 60 से इस तरह करके कुछ डिवाइड देंगे तो ऑलमोस्ट ये 25 दूना 50 और 10, यानी लगभग लगभग ये आपका 2.4, ठीक है, 2.4 यानी 120 सेकेंड और प्लस छः जगह चौबीस, दो सौ चालीस, तो ये आपका लगभग हो जाएगा चौबीस मिनट, चौबीस सेकेंड। तो लगभग लगभग एक सौ चौवालीस अप्रोक्स मान लीजिए ना, एक सौ चालीस, एक सौ, एक सौ पैंतालीस, ये लगभग सेकंड आपको रखने हैं। अगर आपका पच्चीस, चार सौ मीटर का ट्रैक है और आपको 25 राउंड दौड़ने पड़ रहे हैं तो, तो लगभग लगभग आपको हर राउंड में 140 सेकंड और 145 सेकंड का रेशियो रखना है, ठीक है, यानी कि लगभग लगभग 2 मिनट 20 सेकंड, 15-20 सेकंड अगर आपका रहता है तो आप निश्चित रूप से एक घंटे के अंदर आप 10 किलोमीटर का दूरी तय कर लेंगे, ठीक है। और हम आपको बता देना चाहते हैं कि जब आप दौड़ना स्टार्ट करिएगा तो इससे, इससे कम समय में आप 400 मीटर दौड़ लीजिएगा, ठीक है। हाँ, एक बात और, अगर आपका सामने वाला तेज गति से दौड़ रहा है तो आपको उसको फॉलो नहीं करना है, ठीक है, आपको मध्यम चाल में ही चलना है। आपका जो चाल का भी जो आप प्रैक्टिस कर रहे हैं उसी चाल को रखना है। देखिए दोस्तों, प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है। 10 किलोमीटर का दौड़ है, आप लोग अगर प्रैक्टिस अभी तक स्टार्ट नहीं किए हैं तो प्लीज़ स्टार्ट कर लीजिए, क्योंकि दौड़ ही आपका क्वालिफाई है, दौड़ ही आपको क्वालिफाई कराएगा। इसके बाद ही आपका लिखित परीक्षा कराया जाएगा, ठीक है। वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो, ठीक है। तो इस तरह से आपको सामने वाले को देख के नहीं दौड़ना है, ठीक है। और शुरू में कुछ भाई लोग ये भी हमें कमेंट कर रहे थे कि सर मुंह से सांस ले या नाक से, तो देखिए स्टार्टिंग में आपको नाक से ही सांस लेना है। अगर आप स्टार्टिंग से ही मुंह में सांस लेना, मुंह से सांस लेना स्टार्ट करते हैं तो आपके गले, गला जो है बहुत जल्दी सूख जाएगा, ठीक है। तो स्टार्टिंग में आप नाक से सांस लीजिए, जैसे जैसे आपका ब्रेथ फूलने लगेगा, ठीक है, आपके शरीर को ज़्यादा कैलोरी चाहिए, और कौन देता है कैलोरी को बर्न कौन कराता है? आपका सांस बर्न कराता है। आप उस वक्त ज़्यादा मात्रा में ऑक्सीजन लेंगे तो आपको एनर्जी ज़्यादा आएगा। तो उस कंडीशन में आप नाक और मुंह दोनों से संयुक्त रूप से सांस ले सकते हैं एक थकने के बाद। ये उन कैंडिडेट के लिए है जो नए हैं, अभी तक दौड़ स्टार्ट नहीं किए हैं। जिन लोगों का दौड़ है, जो, जो लोग दौड़ते हैं उन लोगों को मुझे बताने की जरूरत नहीं है। उन लोगों को बताना मतलब सूरज को दिया दिखाने जैसा होगा, ठीक है। <laughs> वो लोग बहुत, अ, अच्छा से दौड़ते हैं। मुझे कमेंट आता है कि सर मैं 41 मिनट में 10 किलोमीटर मार लेता हूँ, मैं 46 मिनट में मार लेता हूँ, 47 मिनट में मार लेता हूँ 10 किलोमीटर, तो क्या मुझे इससे कम और करने की आवश्यकता है? एक दोस्त ने मुझे कमेंट किया था। जी दोस्तों, अगर, अगर आप इतना में मार लेते हैं तो वैसे तो आप सफिशियंट है, लेकिन अगर आपके अंदर कैपेबिलिटी है तो आप कर सकते हैं। इसलिए क्योंकि उस दिन रहेगा आपके माथा पर चिप, अगर आपका रिकॉग्नाइजेशन नहीं होता है चिप का, और उस वक्त यदि आपकी एक राउंड भी काउंटिंग घट जाती है तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं। फिर आप कहेंगे सर इतना मेहनत करने के बाद मैं कैसे डिस्क्वालीफाई हो गया, ठीक है। तो अगर आप चाह सकते हैं, अगर आपके अंदर कैपेसिटी है तो आप कम करिए, लेकिन आप इतना में भी क्वालिफाई हैं, ठीक है। तो जो लोग दौड़ते हैं उन लोगों के लिए तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो लोग नए हैं, जो लोग नहीं दौड़ते हैं, उन लोगों को मैं बताना चाहता हूं कि आप लोग जो है नाक और मुंह से संयुक्त सांस लेंगे एक थकने के बाद, एक स्टेज के बाद, ठीक है। अपना एक एवरेज ड्यूरेशन को पकड़ लीजिए कि लगभग आपको दो मिनट पंद्रह से बीस सेकेंड, चौबीस सेकेंड तक का समय है आपके पास। पंद्रह से बीस मिनट तक आप एक चक्कर पूरा कर ले अगर आपका ट्रैक जो है वो चार सौ मीटर का है तो, ठीक है। अदरवाइज आप दो मिनट में ही पूरा हो जाएगा आपका, मुझे पता है, मुझे विश्वास है, दौड़ा हूं मैं भी, ठीक है। तो आपका जो है वो दो मिनट में पूरा हो जाएगा, आपका समय बच जाएगा। समय बचेगा उस वक्त आप उसको पैदल कर चलना स्टार्ट कर लीजिए। अगर आप काउंटिंग भूल भी जाते हैं तो आपका यही टाइम आपको बचाएगा, बताएगा भी कि आप कितना दूर और बाकी हैं, क्योंकि आप प्रत्येक चक्कर में घड़ी देखेंगे, आपके हाथ में घड़ी होगा, आपके ग्राउंड में घड़ी होगा, डिजिटल वॉच लगा रहेगा ग्राउंड में, ठीक है। सभी सुविधाएं दी जाती है, आप खुद से भी नॉर्मल वॉच पहन के जा सकते हैं, वो इलेक्ट्रॉनिक वॉच पहन के मत जाइएगा प्लीज़, नहीं तो खुलवा देगा बाहर में, ठीक है। उसके बाद आप ऐसे करके रनिंग कर सकते हैं। उसके बीच में आप थकते हैं तो हल्का पैदल चलिए, ठीक है। यकीन मानिए मैंने कुछ लड़कों को पैदल चल के क्वालिफाई होते हुए देखा है, एक दो चक्कर, ज़्यादा नहीं दोस्तों, एक दो चक्कर वो बीच में पैदल चले हैं और खुद भी अपना आप बीती सुनाते हैं कि मैं एक चक्कर पैदल चला था दस किलोमीटर में, फिर भी क्वालिफाई हुआ। तो एक दो चक्कर पैदल आप चल सकते हैं अगर आपके पास समय है तो, ठीक है। अब आप सारा बात को समझ गए होंगे कि अगर आप इतना ड्यूरेशन में अगर आप चलते हैं एवरेज ड्यूरेशन लेके, तो आप न थकेंगे और ना ही आप डिस्क्वालीफाई होंगे, ठीक है। अगर इससे पहले चल जाते हैं तो बीच में आप पैदल चलिए, बात सिंपल है, ठीक है। तो देखिए दौड़ दौड़ है दस किलोमीटर का, रनिंग है दस किलोमीटर का, आपको थकना नहीं है, ठीक है। आपका अगर दिमाग हार गया तो आप हार गए, ठीक है। आपको हारना नहीं है, दिमाग से नहीं हारना है, आपकी सोच से नहीं हारना है। हाँ, इसके बाद दोस्तों हम लोग एक बात करते हैं, एक चर्चा करते हैं एक इंपॉर्टेंट बात की ओर, ठीक है। स्टार्टिंग में मैंने बताना भूल गया था, अभी अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हैं दौड़ में, तो अभी अब चूंकि गर्मी का दिन आ गया है तो आप ग्लूकोज रख सकते हैं अपने साथ, ठीक है। ग्लूकोज खाइए, चने खाइए गुड़ के साथ, ठीक है। उससे आपका जो है ना थोड़ा stamina बढ़ेगा। ड्राई फ्रूट्स रखा कीजिए अपने पास, क्योंकि आप दस किलोमीटर की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। एक बहुत बड़ा लक्ष्य होता है, बहुत बड़ा तो नहीं कहेंगे बट बट बड़ा लक्ष्य होता है, खास करके उन कैंडिडेट के लिए जो नए हैं। तो आप लोग जो है अपने साथ चने रखा कीजिए और चने खाइए, चने का सेवन कीजिए, गुड़ के साथ खाइए, और भी ड्राई फ्रूट्स खाइए जो आपको अच्छे लगते हैं, फल का सेवन कीजिए। देखिए अभी आप अगर अपने शरीर पे ध्यान देते हैं, अपने फिजिकल पे ध्यान देते हैं, तो एक दिन आपका वही आपके पूरे परिवार को ध्यान देगा। यही दौड़, अगर आपकी नौकरी हो जाती है, लग जाती है jharkhand में गवर्नमेंट जॉब, तो आपका यही जॉब जो है आपके पूरे परिवार को देखेगा, ठीक है। तो आप अभी अपने शरीर को ध्यान दीजिए, मेहनत कीजिए दौड़ में और क्वालिफाई होइए दौड़ में। इसके बाद आपको पढ़ाई लिखाई में भी कमी नहीं करनी है दोस्तों। देखिए क्वेश्चन का लेवल रहेगा, टेंथ लेवल का क्वेश्चन काफ़ी आसान नहीं होता है, ठीक है, टफ ही होता है। और खास करके जीके जीएस जहाँ घुस जाता है वहाँ कोई लेवल ही नहीं पता चलता है, ठीक है, वहाँ कोई लेवल ही पता नहीं चलता। लगभग लगभग सारे क्वेश्चन जो JPSC का पीटी में पूछा जाएगा लगभग लगभग उससे से दो चार क्वेश्चन डाल दिया जाएगा आपका इसमें, ठीक है। <clears throat> और बहुत तैयारी करने वाले हैं, डाल देने से कोई दिक्कत नहीं है। मेन है कि झारखंड में भी तैयारी करने वालों की कमी नहीं है, दिग्गजों की कमी नहीं है, ठीक है। आपको उन सबसे आगे आना है, तब जाके आपका मेरिट का निर्धारण किया जाएगा, ठीक है। ये कोई स्कूल का एग्जामिनेशन नहीं है कि आपने बस इतना नंबर लाया तो पास कर गए, आपका रोल नंबर भले ही पीछे चाहे क्यों नहीं, लेकिन आप पास कर जाएंगे, ऐसा नहीं ना है। आपको मेरिट में आना है, तो मेरिट में आने के लिए आपको निरंतर पढ़ाई करनी है। पढ़ाई करने आपको बहुत ही जरूरी है। किन किन बुक से पढ़ाई करनी है, वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाया और डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी दिया हुआ है। आप मेरे चैनल को विजिट कीजिए, जाके वहाँ से देखिए कौन कौन से बुक को पढ़ना है, कैसे पढ़ना है। आप हो सके तो अपना एक ट्यूशन ज्वाइन कर लीजिए, बहुत ही अच्छा रहेगा, ठीक है। वैसे मैं पर डे कोशिश कर रहा हूँ अभी कि पर डे अपने बिजी शेड्यूल को निकालते हुए कि पर डे अपना वो झारखंड जीके दूँ, और उसके बाद मैं साइंस का रिलेटेड क्वेश्चन भी दूंगा, जो कि 20 क्वेश्चन साइंस से पूछे जाएंगे, जनरल साइंस से। स्टैंडर्ड जनरल साइंस का दोस्तों ज़्यादा नहीं है, ऊपर हाई का नहीं है। उसमें रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो घटनाएं घटित होती है उसी के आधार पर आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा। रोज़मर्रा की ज़िंदगी में साइंस में वही क्वेश्चन पूछा जाएगा। और यही हाल लगभग मैथ का भी होने वाला है। मैथ में भी आपका रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे वही पूछे जाएंगे। तो इस प्रकार से आपका तैयारी जो है वो बहुत बढ़िया हो जाएगी, ठीक है। साइंस का भी सीरीज आएगा, फिलहाल अभी मैथ झारखंड जीके का आया हुआ है। हम झारखंड जीके को पर डे कोशिश कर रहे हैं कि आप लोगों के समक्ष दें, ठीक है। तो फिलहाल आप दौड़ के इस विषय को समझ गए होंगे, क्या आपको दौड़ना है, कैसे दौड़ना है, सामने वाले को कैसे नहीं देख के दौड़ना है। वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए। चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। मिलते हैं फिर एक और वीडियो के साथ, फिर से आपको जय हिंद।